चलो मित्रों, आज हम अपने शरीर के बारे में जानते हैं। हमारे शरीर में मुख्य सात चक्र होते हैं जो हमारी ऊर्जा की झलक होती है। वह हमारे देह, मन और आत्मा के साथ जुड़े होते हैं। वे कौन से सात चक्र है? प्रथम चक्र है मूलाधार चक्र, दूसरा चक्र है स्वाधिष्ठान चक्र, तीसरा चक्र है मणिपुर चक्र और चौथा चक्र है अनाहत चक्र, पांचवा चक्र है विशुद्ध चक्र, छठा है आज्ञा चक्र और सातवां है सहस्त्रधार चक्र। ये सारे चक्र हमारे शरीर के शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य को संतुलित और मजबूत बनाने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और हमारे जीवन को सुखी और समृद्ध करते हैं। पहला चक्र है मूलाधार चक्र, जिसे हम root chakra भी कहते हैं। वह हमें सुरक्षा और स्थिरता प्रदान करता है, हमारे में आत्मविश्वास बढ़ाता है, स्वास्थ्य को स्वस्थ रखता है। संगठन की क्षमता हमारे मूलाधार चक्र में ही है और उसका योगदान है कि इस चक्र संतुलित हो तो हम समाज और समुदाय में योगदान करने में मदद कर सकते हैं और अपने उद्देश्य को प्राप्ति में अच्छी तरह से मदद कर सकते हैं। इसलिए मूलाधार चक्र का संतुलित होना हमारे शरीर में बहुत ज़रूरी है और उसे संतुलित करने के लिए हम लम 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 यह मंत्र का उच्चारण करके हम अपने मूलाधार चक्र को अधिक मजबूत कर सकते हैं और यह हमारे शरीर के साथ साथ हमें अगर मूलाधार चक्र असंतुलित हो तो हमें अत्यधिक चिंता और तनाव का एहसास होता है। अपने जीवन अनिश्चित और अस्थायी महसूस करते हैं। बिना कारण हमें घबराहट बढ़ जाती है, पसीना पसीना हो जाता है, सुस्ती और अकलमंदता बढ़ती है। शारीरिक समस्या जैसे पेट में समस्या, पीठ दर्द, बिना कारण कमर और गर्दन में दर्द होता है, बालों का झड़ना का महसूस होता है, हम अपने आप को खोते हुए पाते हैं। विपित विपत्ति के समय हमें कोई राह नहीं दिखती और हम अपने आप को अकेला महसूस करते हैं, बेसहाय महसूस करते हैं। इसके इन संकेतों से हम समझ सकते हैं कि हमारा मूलाधार चक्र असंतुलित है। हम दूसरे वीडियो में देखेंगे उसे संतुलित कैसे किया जाए। Thank you मुझे सुनने के लिए।